आचार संहिता लग चुकी है, राजनीतिक सुगबुगाहट जो है वो अपने कहीं ना कहीं चरम पर है और हिमाचल में भी इसका असर लगातार देखने को मिल रहा है। Congress ने अपनी दो सीटों का ऐलान कर दिया, उम्मीदवारों की घोषणा हो चुकी है, दो सीटें अभी भी बाकी है। इसी पर रणनीति पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ में प्रदेश Congress अध्यक्ष कुलदीप राठौर जुड़े हैं सीधे हिमाचल से, उनसे बातचीत करेंगे। कुलदीप जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Janta TV पर।
जी धन्यवाद।
कुलदीप जी, Congress की रणनीति क्या रहने वाली है?
देखिए, अभी दो संसदीय क्षेत्र में हमारे उम्मीदवार घोषित हुए और अगले दो तीन दिनों में हम जो हमारे बाकी दो क्षेत्र बचे हैं वहाँ भी हम घोषणा करने वाले हैं।
जी। जी।
रही रणनीति की बात, इस वक्त देश में मोदी विरोधी जो है रुझान चल रहा है। जिस तरह से जो केंद्रीय सरकार है वो जुमलों के सारे राजनीति कर रही है और कोई उपलब्धि इनके पास है नहीं जो ये जनता के पास ले, जनता के सम्मुख ले जा सके।
जी।
वही स्थिति जो है HIMACHAL PARDESH सरकार की है और इनके जितने भी मौजूदा सांसद रहे हैं वो LOK SABHA में जनहित के मुद्दे नहीं उठा पाए।
जी।
उन सांसदों के खिलाफ भी लोगों में बहुत रोष है।
जी।
इसी आक्रोश को जो है हम अपने पक्ष में बदलने वाले हैं।
जी। कुलदीप जी, जबकि बीजेपी का कहना है कि Congress के पास चेहरा नहीं है, एक दूसरे को धक्का दे रहे हैं।
देखिए, मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ।
जी।
हमारी चार जो LOK SABHA की जो हमारी सीटें हैं उसके लिए लगभग इकतालीस उम्मीदवारों ने आवेदन किया।
जी।
हर जगह पे उम्मीदवार बनने की होड़ लगी है।
जी।
और दूसरी तरफ मैं भारतीय जनता पार्टी की अगर मैं बात कहूँ, इनकी जो कोर कमेटी की बैठक हुई उसमें इन्होंने चार जो मौजूदा सांसद है उनको जो है टिकट देने की घोषणा की, लेकिन बाद में ये अपने उस स्टैंड से मुकर गए और दो क्षेत्र कांगड़ा और SHIMLA, यहाँ इन्होंने अपने उम्मीदवार बदल दिए।
जी। जी।
तो कहीं ना कहीं इनको असुरक्षा की भावना थी और इनको ये लग रहा था कि इनके जो उम्मीदवार हैं उनके खिलाफ लोगों में रोष है, आक्रोश है, इसलिए इन्होंने दोनों उम्मीदवार जो है अपने बदल दिए।
जी। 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 कुलदीप जी, लेकिन कांगड़ा से तो जो शांता कुमार थे उन्होंने खुद ही मना किया कि मैं चुनाव नहीं लड़ूँगा।
तो पलायन किया ना उन्होंने, इसका मतलब उन्होंने चुनावी मैदान से हटने का ऐलान इसलिए किया।
एज फैक्टर, एज फैक्टर का जिक्र हुआ है यहाँ पर।
देखिए ऐसा है, अगर उन्होंने चुनाव मैदान से हटने का ऐलान किया, उन्हें मालूम था कि मोदी साहब के जो कारनामे हैं वो महंगे पड़ने वाले हैं, इसलिए उन्होंने चुनाव मैदान से हटने का ऐलान किया।
जी। जी।
तो भाग तो इनके लोग रहे हैं।
जी। कुलदीप जी, बाकी दो सीटों पर Congress ऐलान कब करेगी, क्या रणनीति है?
देखिए, हम दो तीन दिनों में जो है ऐलान करेंगे। देखिए, हम सभी क्षेत्रीय संतुलन और का हम पूरा जो है हम ध्यान रख रहे हैं, उसी मुताबिक जो है हम घोषणा करने वाले हैं। हालांकि अंदर खाते हमारी पूरी बात हो चुकी है, लेकिन हम एक नीति के तहत जो है हम हमने इन दो सीटों का ऐलान अभी रोका है।
जी कुलदीप जी, अंतर खाने का आपने जिक्र किया, ऐसा सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि सुखबीर सिंह, सुखविंदर सिंह सुक्खू का नाम आगे था जो है हमीरपुर सीट के लिए, फिर उनका नाम काट दिया जाता है, जबकि सुखविंदर सिंह सुक्खू खुद ही कहते हैं कि आ, मन, आ, मुकेश अग्निहोत्री का नाम उन्होंने खुद ही चुनाव लड़ने से मना कर दिया है। अब अगर Congress मुझे मौका देती है तो मैं चुनाव लड़ूंगा। ऐसे में क्या दिक्कत है उनको टिकट देने में? वीरभद्र सिंह जी के आने के बाद से ही जो है ये चेंजेस देखने को मिले।
देखिए देखिए जहाँ तक टिकट का फैसला है, चाहे सुखविंदर सिंह सुक्खू हो या पार्टी के और नेता हो, वो अपना सुझाव पार्टी आला कमान को दे सकते हैं, लेकिन अंतिम निर्णय जो है वो पार्टी आला कमान को लेना है।
जी, जी, जी जी। और पवन काजल के नाम के लिए क्या कहिएगा?
उनके नाम पे चर्चा चल रही है।
जी
देखिए, दो दिन दो तीन दिनों में पर्दा जो है पूरी तरह से उठ जाएगा।
कुलदीप जी, क्या ये कहा जाए कि यहाँ पर जो है आने के बाद, जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं उनके आने के बाद से समीकरण में बदलाव आया है, क्या ये मान लिया जाए?
आ, कोई बदलाव नहीं आया है और इस वक्त Congress पार्टी बिल्कुल इकट्ठी एकजुट है और MANDI जो हमारा संसदीय क्षेत्र है वहाँ पंडित सुखराम के आने से पार्टी मजबूत हुई है और अभी पिछले कल ही हमारे पार्टी के जो जनाधार वाले नेता श्री वीरभद्र सिंह और पंडित सुखराम, उन्होंने आपस में बैठ के विचार विमर्श किया और ये निर्णय लिया कि वो HIMACHAL PARDESH में Congress पार्टी को एकजुट करने के लिए जो है एकजुटता का जो है संदेश देंगे।
जी जी। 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 अब वीरभद्र सिंह जी आ गए हैं, सुखराम सिंह, सुखराम पंडित सुखराम शर्मा भी पार्टी में उन्होंने जो है कमबैक कर लिया है, लेकिन क्या लगता है कहीं उनके लिए ये दुविधाजनक स्थिति नहीं होगी कुलदीप जी, क्योंकि उनके बेटे जो हैं वो बीजेपी में हैं, वो बीजेपी का प्रचार करेंगे या अपने बेटे का प्रचार करेंगे? MANDI से वोट मिलना थोड़ा मुश्किल लग रहा है Congress के लिए।
देखिए देखिए ऐसा कुछ नहीं है।
जी।
अगले सप्ताह जो है राजनीति में बहुत उलटफेर होने वाला है।
जी।
मतलब आपका कहना है कि अगले सप्ताह नया दाव कांग्रेस खेलेगी।
निश्चित तौर पे <laughs> इंतजार कीजिए।
कुलदीप जी, सवाल एक और निकल करके आता है, दाव का आपने जिक्र कर दिया, 2014 की बात कर लेते हैं, आ, पिछले चुनावों की बात कर लेते हैं, माफ कीजिएगा, पिछले चुनावों में कांग्रेस की सरकार थी, लेकिन उसके बाद भी आप सारी सीटें हार गए। इस बार तो सरकार भी नहीं है,
तो वही पुनरावृत्ति होने वाली है। पिछली बार अगर हमारी सरकार थी, हम सब सीटें हार गए, इस बार भाजपा की सरकार और भाजपा चारों सीटें हारने वाली है।
जबकि वो तो कुलदीप जी वो आश्वस्त हैं कि वो जीतेंगे।
इतिहास अपने आप को दोहराने वाला है। देखिए, मैं उनके आत्मविश्वास को सलाम करता हूं, पर ऐसा होने वाला नहीं है।
जी, गुटबाजी कहीं ना कहीं परेशानी करेगी कुलदीप जी, कांग्रेस की जो अंतर खाने कला है।
कांग्रेस पार्टी में तो
जी।
बिल, बिल, बिल्कुल कला नहीं है। कांग्रेस पार्टी बिल्कुल एकजुट है, इकट्ठी है। हमारे सारे नेता मंच पे इकट्ठा हो रहे हैं और जिन दो विरोधी ध्रुवों की ध्रुवों की बात होती थी वो भी आज इकट्ठे हैं।
जी। जी।
पंडित सुखराम कांग्रेस पार्टी में वापस आ रहे हैं और यहाँ तक कि भारतीय जनता पार्टी के बहुत बड़े कई नेता हमारे संपर्क में हैं जो कांग्रेस पार्टी में आना चाहते हैं।
जी। लेकिन लेकिन कुलदीप जी जी। जी कुलदीप जी, लेकिन आपने वीरभद्र सिंह जी का जिक्र किया, वीरभद्र सिंह जी के आने के बाद सुखवीर सुखविंदर सिंह सुक्खू का नाम जो आगे चल रहा था वो कट गया। क्या ये आपसी अनबन का नतीजा है? आपने जिक्र किया कि कांग्रेस एकजुट है, लेकिन अंतर खला तो दिख रही है, दोनों अलग चलते हैं।
नहीं, ये ये नहीं, ये देखिए, जो आप ये कह रही हैं ये तथ्यों पे आधारित नहीं है। ये ये बातें जो है सारी हवा में हो रही है, ज़मीनी सच्चाई नहीं है।
जी कुलदीप जी, वीरभद्र सिंह जी की मुलाकात राहुल गांधी जी से हुई, उसके बाद पहले तो तीन नाम दौड़ में चल रहे थे और फाइनल भी होने थे, ऐलान होना था, लेकिन अचानक से एक नाम कट जाता है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। मैं स्वयं दिल्ली में मौजूद था। ये सिर्फ जो है क्यास लगाए जा रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है।
कुलदीप जी, क्या लगता है कि पंडित सुखराम जिन्होंने वापसी करी है कांग्रेस में, प्रदेश कांग्रेस में वापसी उन्होंने कर ली है, वीरभद्र सिंह भी अब उनके साथ गले मिल रहे हैं, लेकिन क्या वो खटास चली जाएगी और उसका फायदा कितना कांग्रेस को होगा, ये जनता जानना चाहेगी।
देखिए, जब दो बड़े नेता आपस में मिलते हैं, चर्चा करते हैं, बात करते हैं और फैसला करते हैं कि हमको इकट्ठे मिलके चलना है, Congress को मजबूत करना है, तो निश्चित तौर पे उसका पार्टी जनों में और हमारा जो पार्टी का कार्यकर्ता है उसमें अच्छा संदेश जाता है और यही सब कुछ हुआ है।
जी। जी।
और मुझे पूरा विश्वास है कि इन दोनों नेताओं के इकट्ठे होने से प्रदेश में और ख़ासकर जो हमारा MANDI संसदीय क्षेत्र है उसमें Congress पार्टी को जो है बहुत फ़ायदा मिलने वाला है।
कुलदीप जी, केंद्र के नेतृत्व की बात कर लेते हैं, एजेंडा क्या रहने वाला है, किस पर चुनाव लड़ा जाएगा, जनता के बीच में क्या कुछ मुद्दे लेकर के जा रहे हैं?
देखिए, मुद्दों की कोई कमी नहीं है। जो केंद्र सरकार है बिल्कुल असफल रही है। आज सरकार के पास कोई उपलब्धियां नहीं है कि वो जनता के बीच में जाकर कह सके कि हमने ये मुकाम हासिल किए, हमने अपने वायदे पूरे किए।
जी। जी।
आज देश की आर्थिक व्यवस्था चरमरा गई है, देश के अंदर जो है असुरक्षा का माहौल है, भ्रष्टाचार चरम सीमा पे है।
जी।
कौन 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 सा काम ऐसा है जो इन्होंने किया जिस पे ये अपनी छाती ठोक के लोगों से वोट मांग सकते हैं?
जी।
इसलिए मैं भी चौकीदार एक नए जुमले को लेकर जो है ये मैदान में उतरे हैं।
जी।
पिछली बार आ, मैं चाय वाला, इस बार आ, मैं भी चौकीदार।
जी।
और इस तरह के जुमलों से आज पूरे विश्व में हमारी जग हंसाई हो रही है।
जी।
देश को एक प्रधानमंत्री की ज़रूरत है, देश को एक चौकीदार नहीं चाहिए।
जी। लेकिन कुलदीप जी, उनका तो कहना है कि चाय वाले तंज को जब आप लोगों ने उस पर तंज कसा तो उन्होंने भुना लिया, उसका फायदा जनता ने उनको प्रेम दिया, इस बार चौकीदार भी भुना लेंगे।
देखिए, काठ की जो हंडी है वो बार बार नहीं चढ़ती।
जी। उनका भी तो कहना है कुलदीप जी कि सत्तर सालों तक आपने राज किया, क्या कुछ कर दिया। वो भी यही कह रहे हैं कि काट की हांडी बार बार नहीं चढ़ती।
अरे सत्तर साल तक हमने वो किया है। नहीं, देखिए सत्तर सत्तर साल तक हम इस देश को कहाँ से कहाँ तक ले ले गए हैं। वो देश जो जिस वक्त ये देश आज़ादी हु, आज़ाद हुआ, एक सुई नहीं बनती थी इस देश में।
जी।
आज हमने तरक्की में कितने बड़े मुकाम हासिल किए हैं। तो ये क्या आ, मोदी साहब के समय में काम हुए हैं?
जी। बहुत बहुत धन्यवाद कुलदीप जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और Congress की अहम जानकारी सारी साझा करने के लिए।